कि बरकान किदर लेके जा रहे हो इसको अभी तो एक दिन कहें मेरा बच्चा मैं तुझसे कह चुका हूँ तू इसे नहीं पालेगी मैंने सोच लिए इसे कौन पालेगा ये शेहर में रहेगा लेकिन शेहर में तुम्हें भी रह सकती हूँ मैं पालूंगी से ये तेरा करने का काम नहीं है इस काम के लिए मैंने किसी और को मुंतखित किया लेकिन अभी तक तुम्हेने इसका नाम भी नहीं रख गया है मैंने रख दी है इसका नाम पारिस अरे यार कोई भी रखे बाप रखे मा रखे बस दौा तो ये होनी चाहिए बचे खुश रहे और हमारा पोता साब जो है वो बस अमन में रहे हैपी आमीं आमीं असलाम लेकुम असलाम बहुत बहुत मुबारिक हो पापा जान तैंक यू बचे को बचे का तौफ़ा दे दिया मा को मा का तौफ़ा और ये तुम्हारा अरे अंकल इसकी क्या जरूरत थी मैंने कहा है यार के इन तकल्फात की क्या जरूरत है मत किया करो ऐसे 20-25 साल के बाद तुम्हारे घर में खुशी आई है तो इस मुके पर तोफ़ा लाना तो बनता है बनता है या नहीं बनता आई अंकल आप आप ऐसी तकल्फ करते हैं हमेशा वो याद है आपको वो लास्ट नाइम क्या लाए थे ये पर्फियूम कि इस दफ़ा पर्फियूम नहीं है अच्छा मैं बैठ जो मिलकुल नहीं ये तो तुम्हें इजाज़त दे देगा मैं नहीं दूँगा अरे तुम तो आओ ना आओ इदर बैठो आओ तैंक यू अंकल तैंक यू अब तुम लोग लगाओ आप उसमें गपशप अब थोड़ा सा वक्त हमें भी इन आयत फरमा दीजाए बिल्कुल नहीं लो वेई तुम लोग ज़रा गपशप लगाओ मैं ज़रा इनके साथ थोड़ी दे टहल के आ रहा हूँ आईए वेई आईए